यह हमारे HTML का पहला है चाप्टर है, यह चाप्टर है में हम HTML क्या होती हूँ, study करेंगे, और HTML का structure, पहला HTML, HTML means hypertext markup language, जिसमें web pages बनाने के लिए HTML का यूज होता है, हम अभी step पा step देखेंगे, कि HTML का structure कैसा है, HTML का page बनाना है, तो उसमें क्या क्या आता है, HTML के consequence tag होते है, यह हम one by one study करेंगे, और यह हमारा, यह one by one पूरे chapter wise हम study करेंगे, आज का structure introduction, तो हम इसमें यह देखेंगे, देखेंगे, मैंने अभी HTML का coding का page open किया है, जिसमें पहला tag है, document type, मैं अभी detail में नहीं वोलूँगा, आगे आगे हम जाके detail में study करेंगे इसका, दूसरा है HTML, तीसरा tag है head, यहाँ आप देख लीजेगा, कोई भी tag है, वो एक बार start होता है, और end होता है, जैसे कि HTML है, उपर start हुआ है, नीचे जाके end हुआ है, यहाँ, उसके पाद head, head tag है, यहाँ start हुआ है, उपर, और नीचे जाके end हुआ है, यहाँ पे, और head tag में title लाइए, एक, हाँ, उसके बाद यह body tag, यह start हो भाई, यह end हो भाई, और body tag में कुछ अलग-अलग tags है, यह है HTML का structure है, उसके बाद h1, h3, उसके नीचे आप देखेंगे तो paragraph, लेकिन यहाँ देख लीज़े, h1 यहाँ start हुआ है, यहाँ जाके end हुआ है, उसके बाद, आप नीचे का भी h3 भी देखेंगे, वो भी same है, यहाँ जाके h3 start हुआ है, h3 end हुआ है, मतलब यह tag जो pair में आते है, एक start होता, और end होता है, तो हम आपी, इसका structure तो एक बार study करेंगे, मैं आपको एक बार structure दिखा देता हु, xtml का, यह अपना xtml का, यह अभी बनाया था, हम लोगों ने, यह xtml page है, जिसका view है, उसको मैंने अभी open किया, ब्राउजर पर ब्राउजर पर भी, मतलब मैं यह आपको दिखा दिया है, कि वो open कैसे करना है, जिस राइट क्लिक करके, उसको open वही ब्राउजर बोलना है, तो वो open हो जाता है, उसके बाद देखो, यह है, जैसे कि हमने यह टाइटल में लिखा था, page title, तो यह अपने टाइटल टाइटल में लिखा था, वो उपर वो title टाइटल में आ रहा है, page title, उसके बाद यह नीच लिखा था, यहाँ आप एक बार यह देखेंगे, तो ह3 और ह1 में, difference है, ह1 सबसे बढ़ा आ रहा है, ह3 उससे छोटा आ रहा है, उसके बाद यह प्यारग्रफ टेख, यह हमने लिखा है, प्यारग्रफ टेख, यह होता है, यह है, exact structure HTML का, जैसे कि ऊपर देखेंगे, h1 tag है, ऊपर head tag है, html tag है, उसके बाद नीचे end हुआ है, head tag यह start हुआ है, है यह end हुआ है, title tag यह लिखा हुआ है, और body tag यह start हुआ है, यह end हुआ है, HTML में दो structure में divide हुआ है, आप देखेंगे तो, HTML का, दो part में divide हुआ है, पहला head और दूसा body, और यही दो structure होते है, यही दो structure में वो divide आता है, head tag में हमें meta के लिए जो information होती है, वो होती है, और body tag में सब content होते हैं, हाँ, यहाँ पर देख ली जगा, अभी मैं यहाँ पर HTML का कुछ versions देंगे, सब्सक्राइब के HTML 1991 में आया, उसके बाद HTML 2 1995, HTML 3 1997 में, HTML 4.1 1999, और XTML 2000 में आया, और XTML 5 यह अभी latest version है, वो 2014 में launch हुआ था, यह अलग-अलग versions है HTML की, ओके, थैंक्यू, हम अभी one by one करके, एक एक चाप्टर सीख लेंगे और पूरा HTML स्टड़ी कर लेंगे.